दांतों में पायरिया की समस्या को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपको मैं कुछ घरेलू उपाय बता रही हूँ जो 100 परसेंट कारगर हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल कुछ दिन कर लेते हैं ना तो आप पायरिया की समस्या से पूरी तरह से निजात पा लेंगे। जितने दांत आपके खराब हो चुके हैं ना दोस्तों, उनको आप आगे खराब होने से बचा लेंगे और उल्टा आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा अपने दांतों पे। अगर आप इस तरीके से बताए गए तरीके से ये घरेलू नुस्खे कुछ टाइम के लिए अपना लेते हैं तो आपको यहाँ पे मैं दो घरेलू नुस्खे बताऊंगी जो बेहद ही लाभदायक है और घर में रखे चीज़ों से आप इन्हें अपना सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले नुस्खे के लिए आपको लगेगा एक चम्मच शहद। अब आप सोचेंगे कि शहद तो मीठा होता है, मीठा होता है, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको इस्तेमाल करने के लिए बता रही हूँ ना, आपको बेहद ही फ़ायदा देगा। और पायरिया के लिए ये रामबाण नुस्खा है जो हमारे बड़े बूढ़े हमेशा से अपनाते आते थे। मम्मी ने बताया ये नुस्खा, आज भी उनके पूरे दांत एकदम ही साफ सुथरे और स्वस्थ हैं। तो आप इसे आजमा कर देखना, आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। तो सबसे पहले आपको एक चम्मच शहद ले लेना है, एक छोटा चम्मच, बड़ा चम्मच है तो आधा चम्मच ले लें। और उसके साथ में आप ले लें नींबू। नींबू का रस आपको बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, बस इसमें आप आठ से दस बूंद नींबू के रस की डाल लें। दोनों चीज़ें जो है ना, जैसे शहद है वो एक चम्मच होगा तो नींबू का रस आपका आधा चम्मच होगा। बस इसी रेशो से आपको ये तैयार कर लेना है। बहुत अच्छे से मिला लेंगे दोनों चीज़ों को, एकदम अच्छे से मिला लेना है। ये दोनों चीज़ें अलग-अलग नहीं रहनी चाहिए। यहाँ पे आपको 20-30 सेकंड का टाइम लगेगा। आप इसे कंटिन्यू इस तरीके से चम्मच से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद में ही आपको इसका इस्तेमाल करना है बताए गए तरीके से। शहद जो है ना, आपके दांतों का जो बैक्टीरिया है ना, उसको ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा सहायता करता है। और नींबू जो है इसमें विटामिन सी जो है ना भरपूर मात्रा में होती है। और ये जो कारण होते हैं ना पायरिया के, मसूड़ों से खून आना, मसूड़ों को फूलना, दर्द होना, ये सारी समस्याएं जो है ना इसके बहुत सारे कारण होते हैं। एक तो विटामिन सी की कमी, दूसरा आप दांतों की जैसे अच्छे से सफाई नहीं रख पाते हैं तो उसके कारण हो जाता है। किसी किसी को ये समस्या पेट और लीवर की गड़बड़ी के कारण भी हो जाता है दोस्तों। तो आप इस तरीके से इसको आजमा कर देखना। अब आपने देखा हमने दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये जो मिश्रण है ना एक डेढ़ चम्मच है, इसका इस्तेमाल ज़्यादा बन जाता है ना तो आप दो बार भी कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, इस मिश्रण को आपको अपनी उंगली की सहायता से और पूरे मसूड़ों पे बिल्कुल धीरे धीरे, क्योंकि मसूड़े जिनको ये समस्या होती है ना उनके मसूड़े दुखते बहुत ज़्यादा हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा जोर देकर इसको नहीं करना है। सिर्फ हल्के हाथों से, हल्की उंगली से आप ये लगाएं और अपने मसूड़ों की मसाज करें। कम से कम दो मिनट आप मसूड़ों की मसाज कीजिए। उसके बाद में पाँच सात मिनट इसको लगा रहने दें और फिर आप ले लें हल्का गुनगुना सा पानी। पानी लेना है आपको हल्का गर्म।
और उसमें आप चाहें तो दो तीन पिंच नमक डाल सकते हो। नमक नहीं डालना है, अगर आपके पास फिटकरी रखी हुई है तो आप एक पिंच, दो पिंच फिटकरी इसके अंदर डाल सकते हो। आधा गिलास पानी लेकर उसमें अच्छे से मिक्स कर ले, नमक या फिटकरी दोनों में से कौन सी चीज़ आपके पास हो आप ले सकते हैं। पानी में अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप हल्का गुनगुना पानी मुंह में लेंगे और आपको अच्छे से पूरे मुंह में पानी को चलाकर और अच्छे से मुंह को साफ करना है। आप चाहें तो पानी को कुछ देर मुंह में रखने के बाद में रोक कर रखें कम से कम तीस सेकंड के लिए। उसके बाद में अच्छे से पानी से कुल्ला करें और पानी को फेंक दें। इस तरीके से आपको लास्ट में मुंह को साफ कर लेना है। इसके बाद में आपको दूसरा नुस्खा बता रही हूँ। दोनों में से आपको एक नुस्खा अपनाना है, चाहे आप कौन सा भी अपना लें, जो आपको सही लगे और जो चीज़ आपके पास आसानी से मिल जाए उसी से आप ये नुस्खा तैयार कर सकते हो। दूसरे नुस्खे के लिए आपको कपूर लेनी होगी। जो कपूर आप पूजा में इस्तेमाल करते हैं उसका उपयोग कर सकते हैं और अगर आपके पास देसी कपूर है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हो। देसी कपूर डले में मिलती है और ये जो पूजा वाली कपूर है आपको इस तरीके से इसकी छोटी छोटी टेबलेट मिल जाती हैं, तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। लेकिन छोटा सा कपूर आपको लेना है। ये आप देख रहे हैं ना, चुटकी भर कपूर है ये, बस इतनी छोटी सी ये टेबलेट है, बस इतना ही आपको लेना है, चाहे कौन सा भी कपूर आप लें। इसको अच्छे से तोड़ लें, आप कूट भी सकते हो इसका पाउडर। वैसे ये बिल्कुल सॉफ्ट होती है, आसानी से इस तरीके से बारीक हो जाती है। इसके बाद में आपको क्या करना है, आपके पास अगर अरंडी का तेल हो ना तो अरंडी का तेल ले ले। अरंडी का तेल नहीं है तो यहाँ पे आप तिल का तेल भी ले सकते हो। लेकिन कोशिश करें जिनको ये समस्या है ना, पायरिया की समस्या है, दांतों की समस्या है, तो अरंडी का जो तेल मिल जाता है, एक बार लाकर रख लें आप, पचास साठ रुपये में छोटी सी बोतल मिल जाती है, तो वो आपकी काफ़ी टाइम तक चल जाती है और ये समस्या जब तक आपकी आपको पूरी तरह से निजात दिला देगा ये नुस्खा जो है। तो इस तरीके से आप इसे बनाकर तैयार करें। बस आपको पाँच सात बूंद ऑयल की डालनी है और छोटी सी कपूर ले लेनी है आपको। दोनों को आप यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से, यहाँ पे आपको टाइम लगेगा, कम से कम एक मिनट का टाइम लग जाएगा उंगली की सहायता से। इस तरीके से मिक्स कीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको ऑयल कम लगे इसमें तो और डाल लें दो चार बूंद, कोई बात नहीं है ऑयल की। बस जो कपूर है वो आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, एक चुटकी भर लेना है। पाउडर बनाने के बाद में आप माप सकते हो, इतना ले लें और आधा चम्मच एक चम्मच आप ऑयल ले लें। अच्छे से दोनों को मिक्स करने के बाद में, और जब आपको लगेगा ना कपूर जो है इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है, ये मिश्रण है वो बहुत ही ज़्यादा मुलायम सा बनकर तैयार हो गया है, उसके बाद में आपको इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको इसमें कपूर के बारीक बारीक दाने लग रहे हैं ना उंगली पे, तो आप इसको और मिक्स करें थोड़ी सी देर, हो सकता है आपको एक मिनट से भी ज़्यादा टाइम लग जाए यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करने में। अगर आप इसको थोड़ा सा मिक्स करके कपूर के दाने हैं और मसूड़ों की मसाज करेंगे ना तो मसूड़ों में से बहुत ज़्यादा खून आएगा, मसूड़े छिल जाएंगे और आपको तकलीफ हो सकती है, क्योंकि जिनको पायरिया की शिकायत होती है ना, मसूड़े में जो है सूजन आ जाती है, फूल जाते हैं, ब्लड आता है, तो वो बहुत ही ज़्यादा दर्द देता है दोस्तों। इसलिए आप इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में और फिर आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपको जो है इससे बेहद फ़ायदा मिलेगा। और जब ये इस तरह से मिक्स हो जाएगा ना तो फिर आपको क्या करना है, बिल्कुल उंगली की सहायता से हल्की हल्की उंगली से पूरे मसूड़ों पे, दांतों पे अच्छे से इसकी दोनों साइड मसाज करनी है। ऊपर के दांतों पे, नीचे के दांतों पे, मसूड़ों पे बहुत अच्छे से मसाज करनी है। कम से कम दो मिनट आप इसमें लगाएं। दो मिनट तक मसाज करने के बाद में आपके मुंह में जो लार बनती है ना, उसको आप बाहर थूकते जाए, अंदर ना ले, क्योंकि कपूर है ये, सेहत के लिए खाना इसको अच्छा नहीं रहता है। इसलिए आप क्या करें, इसको बाहर थूकते रहें साथ साथ। और फिर जब मसाज कर लेंगे तो पाँच दस मिनट इसको आप मुंह में ही रखें, थूकना है तो आप बाहर थूक सकते हो, कोई बात नहीं है। उसके बाद में आपको क्या करना है, गर्म पानी लेना है। एक गिलास, आधा गिलास गर्म पानी ले लें। अच्छे से गर्म करने के बाद में पानी को और उसको गुनगुना होने दें। पानी को आप पहले से ही गर्म करके रख दें, बॉईल करके रख दें, उसके बाद में ही इस्तेमाल करें आप। जब तक आप मसूड़ों पे मसाज करेंगे पानी जो है ठंडा होकर गुनगुना सा रह जाएगा, फिर आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल करने से पहले इसके अंदर आपको कम से कम आधा चम्मच नमक डालना है। आधा चम्मच आप नमक डाल लें पानी के अंदर। पानी ठंडा हो गया हो तो हल्का सा गुनगुना कर ले तो आपको ज़्यादा आराम मिलेगा दुखते हुए मसूड़ों में और इन सब समस्याओं में। फिर आप उसका कुला करें। कुला करने में आप कम से कम पाँच मिनट लगाएंगे। पानी मुंह में डालेंगे, थोड़ी देर रोक के रखेंगे और फिर आप कुला करेंगे, बाहर फेंकेंगे उसको। इस तरीके से आपको ये जो है ना कपूर वाला ये नुस्खा आपको रात को करके रखना है। इसके बाद में आप कुछ भी खाएंगे पिएंगे नहीं, बस आपको ये दोनों चीज़ें इसी तरीके से जो मैंने बताई है कर लेनी है। चाहे आप शहद वाला करें या कपूर वाला करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा करना चाहते हैं। तो ये था हमारा आज का बेहद ही कारगर सा नुस्खा दोस्तों। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।